नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ सभी लोग अपने घरों पर स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। आज हम बात करने वाले हैं कि Throttle Position Sensor को कैसे चेक किया जाता है। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल बॉडी होती है उसमें नहीं होता, जो मैनुअल वाली जो ये थ्रोटल बॉडी होती है इन्हीं में ये Throttle Position Sensor लगा होता है और इसी में आपको चेक करना अभी मैं बताऊंगा। ऑलरेडी मैप सेंसर के बारे में हम बात कर चुके हैं, मैप सेंसर कैसे चेक करते हैं इसकी वीडियो मैं आपको दे चुका हूं। सेम इसमें भी यहाँ पे देखेंगे तीन वायर लग रखी है। तीन वायर में से एक वायर जो होती है वो आती है आपकी रेफरेंस, मतलब इस, इस, इसी की तरह में मैप सेंसर होता है, मैप सेंसर की तरह में यहाँ से ईसीयू से एक वायर में हमेशा फाइव वोल्ट्स आते हैं और वो रेफरेंस वोल्टेज होती है। और यहाँ से एक वापस जो जाती है वोल्टेज उसको सिग्नल वायर बोलते हैं। वहाँ पे आपको दिखाता हूँ मैं सारा कुछ। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपकी ब्लैक, ब्लैक वाली जो प्रोब है मल्टीमीटर की, ये आपको ले लेनी है। कंफ्यूज मत होइएगा, मैंने रेड एलिगेटर क्लिप लगा रखा है आगे, तो ये आपकी बैटरी के नेगेटिव केबल में आपको लगा देना है। और यहाँ पे देखेंगे कितना बुरा हाल है बैटरी का, तो इसको भी साफ करेंगे, आपको बताऊंगा मैं। तो इसका जो ब्लैक प्रोब है हमने अभी लगा दिया है बैटरी के नेगेटिव साइड में, और जो रेड वाला प्रोब है उसको लगाना है हमको वन बाई वन इन तीनों वायर्स में से। पर आपको दिखा देता हूँ तरीका कैसे होता है बैक प्रोबिंग का। बैक प्रोबिंग के लिए मैं यहाँ पे एक पिन यूज़ कर रहा हूँ, जो पेपर पिन आती है नॉर्मली हम ऑफिस में यूज़ करते हैं कहीं पे भी। तो एक पिन को क्या करना है, वन बाई वन इसके जो पीछे वाले प्रोब्स है ना, जहाँ पे ये वायर लग रखी है, वहाँ पे आपको अंदर घुसाना है और अच्छा कॉन्टैक्ट बनाना है इसके साथ में, इसकी कपलर के साथ में। तो ये सबसे टॉप वाली वायर पे मैंने अभी पिन लगा दिया है। पिन लगाने के बाद में सेम आपको जो अपना मल्टीमीटर है, मल्टीमीटर की रेड वाली प्रोब है यहाँ पे लगा देनी है। तो अभी हमारा कनेक्शन पूरा हो चुका है और इसको 20 वोल्ट पे सेट करना है। तो 20 वोल्ट पे जब सेट करेंगे, यहाँ पे देख रहे हैं 4.92 वोल्टेज आ रही है, मतलब ऑलमोस्ट 5 वोल्ट्स आ रहा है हमारे को। ईसीयू से रेफरेंस वोल्टेज एकदम फर्स्ट क्लास आ रही है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। मतलब ईसीयू साइड से यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, वायरिंग में एकदम बढ़िया चल रहा है और वोल्टेज भी हमारे को आ रही है। अब अपने को नेक्स्ट वाला जो वायर है उसको चेक करना है। तो नेक्स्ट वाली वायर में भी अपने को बैक प्रोबिंग करनी पड़ेगी। बैक प्रोबिंग आप किसी भी सेंसर में करते हैं तो ध्यान रखिएगा कि उसको डैमेज नहीं करना है, उसकी वायरिंग को डैमेज नहीं करना है। तो <clears throat> अभी आपको सेम उसी तरह से एलिगेटर क्लिप अपना लगा देना वापस। और यहाँ पे देख रहे हैं 0.6566 वोल्टेज आ रही है, ये आपकी आइडलिंग पोजीशन के ऊपर में वोल्टेज है। गाड़ी मेरी स्टार्ट नहीं है बिल्कुल भी, स्टार्ट करने की आपको जरूरत नहीं पड़ती है गाड़ी की, सिंपल इसी तरीके से हो जाता है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसको चेक कैसे करना है। अभी 0.65 वोल्टेज दिखा रहा है, तो जैसे ही मैं इसकी एक्सीलेटर वाली जो केबल है उसको आगे पीछे मूवमेंट करूंगा तो आपकी वोल्टेज जो है वो बढ़नी चाहिए। अब इसको फुल एक्सीलेटर पे कर दिया मैंने, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट फोर वोल्ट्स आ रहे हैं मेरे को, चार वोल्ट आ रहे हैं। और जब वापस चला जाएगा तो 0.65, 0.64, मतलब नॉर्मल अपनी रेफरेंस वोल्टेज जो इसकी है, ओरिजिनल वोल्टेज जो होनी चाहिए आइडलिंग पे, वहां पे चला जाएगा। और इसको चेक करने का तरीका ये होता है कि जब इसको हम एकदम से एक्सीलेटर बढ़ाएं तो फुल वोल्टेज एकदम से बढ़नी चाहिए और छोड़ने पे एकदम कम होनी चाहिए। तो ये तरीका है इसको चेक करने का। पहले पूरा एक्सीलेटर दीजिए और एकदम छोड़िए तो वोल्टेज तुरंत ड्रॉप करनी चाहिए, एकदम से ड्रॉप करनी चाहिए। जैसे अभी मैं पूरा दबाया और एकदम छोड़ दिया तो एकदम से वोल्टेज ड्रॉप कर रही है, मतलब सेंसर एकदम सही है, सेंसर में कोई दिक्कत नहीं है। और दूसरा तरीका ये होता है कि धीरे धीरे एकदम स्लोली स्लोली जो है एक्सीलेटर को आपको प्रेस करना है। जैसे इस तरह से अभी मैं प्रेस कर रहा हूँ तो वोल्टेज भी जो है वो उसी तरीके से धीरे धीरे ही बढ़नी चाहिए। अगर एकदम से वोल्टेज बढ़ रही है तब आपका सेंसर खराब है।
एकदम से बढ़नी नहीं चाहिए। जैसे जिस तरह से आपका पैडल मूव कर रहा है, जिस तरह से आपकी एक्सीलेटर वायर मूव कर रही है, उसी तरीके से वोल्टेज भी मूव करनी चाहिए। तो ये तो हो गया तरीका चेक करने का। अभी एक जो बहुत ज़रूरी चीज़ होती है वो होता है आपको ग्राउंड चेक करना। कई बार होता क्या है कि ग्राउंड यहाँ पे सही नहीं होता, और मैं बता दूं ये जो ग्राउंड आता है सेंसर पे वो भी आपको ईसीएम से ही आता है, ईसीएम से ही ग्राउंड यहाँ पे आता है। तो ग्राउंड चेक करने के लिए जो लास्ट वाली वायर हमारी बची है वहाँ पे अपने को ये बैक प्रॉबिंग करनी है। बैक प्रॉबिंग करने के बाद में अपना जो एलिगेटर एलिगेटर क्लिप है वो आपको बताता हूँ। पहले आपको बैटरी का जो नेगेटिव केबल है ना वहाँ से इसको हटा लेना है, अपने वाले क्लिप को हटा लेना है। इसकी अभी यहाँ पे ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमको अभी चेक करनी है कनेक्टिविटी। तो जब भी ग्राउंड चेक करते हैं तो ग्राउंड का चेक करने का तरीका यही होता है, वायरिंग में आपको कनेक्टिविटी चेक करनी होती है। तो अभी जो मैंने लगा रखा है यहाँ पे पेपर क्लिप लगा रखी है, पिन लगा रखी है, उसमें अपनी रेड वाली वायर जो है वो लगा दूंगा और अपने मल्टीमीटर को सेट सेट करूंगा अभी मैं कनेक्टिविटी पे, या फिर डायोड आप जो भी बोल लीजिए। तो ये कनेक्टिविटी पे मैंने सेट कर दिया है इसको। कनेक्टिविटी पे सेट करने के बाद में यहाँ पे बीप की साउंड आनी चाहिए जब भी मैं अच्छे ग्राउंड के साथ में इसको कनेक्ट कर रहा हूँ। तो अभी इंजन को मैंने ग्राउंड लिया है, तो इंजन में जैसे लगाने के बाद में बीप की साउंड आ रही है, मतलब मेरा जो ग्राउंड कनेक्शन है वो भी एकदम फर्स्ट क्लास है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे थ्रोटल बॉडी में भी आप लगा सकते हैं, बहुत सारी जगह में अच्छा ग्राउंड रहता है, जहाँ पे भी अच्छा ग्राउंड मिलेगा आपको वहाँ पे आप देख सकते हैं एक बीप की साउंड आनी चाहिए। मतलब ये तीनों चीज़ें अभी मेरी सही हैं और सेंसर हमारा एकदम सही तरीके से काम कर रहा है। यही तरीका होता है चेक करने का। आप जब भी चेक करें इस तरीके से चेक करेंगे तो ईजिली आप फॉल्ट ढूंढ पाएंगे, कोई आपको परेशानी नहीं आएगी, कोई मुश्किल नहीं आएगी। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।